Nikki Tamboli की माइंड ब्लोइंग स्ट्रैटेजी। चलिए इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आखिर निकी तंबोली की जब से घर के अंदर री एंट्री हुई है तब से उनकी स्ट्रैटेजी कितनी ज़्यादा चेंज और बदल सी गई है और कितने शातिर दिमाग से खेल रही हैं वो गेम। बताऊंगी आपको पूरी डिटेल्स मास्टरमाइंड प्लान के बारे में इस वीडियो में। नमस्कार, मैं स्निग्धा स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे चैनल पर। आपको बता दें, निकी तंबोली घर के अंदर जब से एंटर की हैं तब से उनके स्ट्रैटेजीज का दौर चल रहा है। अब निकी तंबोली जब से घर के बाहर गई थी तो उन्हें पता चल चुका है, अंदाज़ा लग चुका है कि आखिर कौन-कौन से सदस्य इस घर में काफ़ी स्ट्रांग हैं और इनके सपोर्टर्स सबसे ज़्यादा हैं। ऐसे में उनको सबसे पहले पता है कि रुबीना दिलैक के सपोर्टर्स बहुत ज़्यादा हैं, फैन फॉलोइंग्स बहुत ज़्यादा है, हमेशा से नंबर वन पर ट्रेंड करती हैं। और दूसरा घर का राजा यानी कि राहुल वैद्य, राहुल वैद्य के भी सपोर्टर्स काफ़ी हैं, काफ़ी ज़्यादा लोग उन्हें पसंद कर रहे हैं। तो निकी तंबोली जो हैं वो बैलेंसिंग कर रही हैं, दोनों नाव पर पैर रखकर चल रही हैं। अभी आपने देखा होगा नॉमिनेशन टास्क के दौरान जिस तरीके से निकी ने रुबीना को सेव किया और रुबीना से दोस्ती जो बढ़ा रही हैं, और यहाँ तक कि ये भी बोलती आई हैं कि अब, अब मैं अभिनव को डिसरिस्पेक्ट नहीं करूँगी। तो इन तमाम चीज़ों से आपको क्या लगता है, ये निकी तंबोली जब घर से बाहर गई थी तो उन्होंने जिस तरीके से रुबीना और अभिनव और इनके प्रॉपर रिसर्च किया तो पता चला कि रुबीना के कितने फैंस फॉलोइंग हैं। वहीं जब राहुल वैद्य के बारे में उन्हें पता चला कि ऑलरेडी इनके अच्छे खासे सपोर्टर्स हैं, तो निकी तंबोली अब फिलहाल रुबीना और राहुल वैद्य दोनों के नाव पर पैर रखकर चल रही हैं। तो ऐसा लग रहा है निकी तंबोली का जो स्ट्रैटेजीज है, जो गेम प्लान है, वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग दिख रहा है। जिस तरीके से निकी तंबोली गेम में आगे बढ़ रही हैं, इससे साफ जाहिर होता है कि निकी तंबोली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग पॉइंट्स पकड़ कर आई हैं घर के अंदर, और अब वह बेहद ही ज़्यादा नॉमिनेशन से बचने के लिए स्ट्रैटेजीज अपनाती हुई नजर आ रही हैं, ताकि रुबीना के साथ रहें तो रुबीना के फैंस भी उन्हें पसंद करें, वहीं राहुल वैद्य के साथ रहें तो राहुल वैद्य के भी फैंस उन्हें काफ़ी पसंद करें। तो ये है निकी तंबोली की स्ट्रैटेजी। इस पर आपका क्या है कहना, कमेंट करके बताएं हमारे कमेंट सेक्शन में। तमाम बॉलीवुड और टीवी दुनिया से जुड़ी हर एक खबरों के लिए देखते रहिए हमारा चैनल।